We'll go back to our YouTube channel. आवेदन करना ही बहुत मुश्किल होता था। एक एप्लिकेशन फॉर्म लेने के लिए गंटो लाइन में लगो रहो। डॉक्यूमेंट को एटेस्ट करवाने के लिए गैजेटेड अफिसर्स को खोजो। फिर एप्लिकेशन को डाग दुमारा भीजा जाता था। और इसमें ये भी पता नहीं चलता था कि वो एप्लिकेशन समय पर पहुची या नहीं पहुची। जहां पहुचना था वहां पहुची कि नहीं पहुची। आज आवेदन करने से लेकर नतीजे आने तक की पूरी प्रक्रिया अनलाइन हो गई है। आज डॉक्यूमेंट को सिल्फ एटेस करना भी परियाप्त होता है। ग्रुप C और ग्रुप D के पदों पर भरती के लिए इंटर्यू भी खतम हो गए है। इन सारे प्रयासों का सबसे बड़ा फायदा ये हुआ है कि ब्रस्टाचार या भाई भती जावाद की संभावनाएं खत्म हो गई हैं। साथियों, आज का दीन एक और वजह से बहुत विशेश हैं। नव साल पहले, आज के ही दीन, सोला मई को लोग सभा के चुनाव के नतीजे आये थे। तब पूरा देश उत्सा, उमंग और विश्वास से जुम उठा था। सबका साथ, सबका विकास के मंत्र के साथ, कदम बढ़ाने वाला भारत, आज विक्सित भारत बनने के लिए प्रयास कर रहा है। जैसे नव साल पहले, सोला मई को लोग सभा के चुनाव के नतीजे आये थे। वैसे ही आज एक और भी महत्वपुन दीन है। आज हमारे एक महत्वपुन प्रांत हिमाले की गोद में बसा हुआ, सिक्किम प्रांत का भी स्थापना दिवस है। साथियों, इन नव वर्षों के दवरान, रोजगार की नई संभावनाओं को केंदर में रख करके, सरकार की नितियां तयार की गई। आदूनिक इंफ्रास्टर का निर्माण हो, ग्रामे छेतरों का विकास हो, या फिर जीवन से जुड़ी सुवीधाओं का विस्तार हो, भारत सरकार की हर योजना, हर नीती, युवाओं के लिए रोजगार के नए अवसर बना रही है। साथियो, बीते नव वर्षों में भारत सरकार ने केपिटल एक्सपेंडिचर पर करीब करीब 34 लाख करोड रुपिये खर्च किये हैं मुलभूत सुवीधाओं के लिए। इस साल के बजेट में भी केपिटल एक्सपेंडिचर के लिए दस लाख करोड रुपे ताय किये गए हैं। इस राची से देश में नए हाइवे बने हैं, नए एरपोर्ट, नए रेल रूट, नए पूल, अंगिनेत। ऐसे आधुनिक इंफ्रास्रेक्टर के निर्माण से भी देश में लाखों नए रोजगार बने हैं। जिस स्पीड और स्केल पर आज भारत काम कर रहा है, यह भी आज़ादी के 35 साल के इतिहास में अभूत पूर्व है। सतर साल में भारत में सिर्फ 20 हजार किलोमेटर के आसपास रेल लाइनों का इलेक्ट्रिफिकेशन हुआ था। जबकि हमारी सरकार में 29 साल में भारत में करीब-करीब 40 हजार किलोमेटर रेल लाइन का इलेक्ट्रिफिकेशन हुआ है। याने डेबल 2014 से पहले हमारे देश में हर महीने सिर्फ 600 मिटर 600 मिटर नई मेट्रो लाइन बिचाई जा रही थी आज भारत में हर महीने 6 किलो मिटर उस में हिसाब मिटर का था आज हिसाब किलो मिटर का है 6 किलो मिटर नई मेट्रो लाइन का काम पूरा हो रहा है 2014 से पहले देश में 4 लाग किलो मिटर से भी कम ग्रामीर सड़के थी आज देश में 7 लाग किलो मिटर से भी जादा ग्रामीर सड़के हैं ये भी करिब करिब डेबल 2014 से पहले देश में सिरफ 74 एरपोर्ट थे आज देश में एरपोर्ट के संख्या भी बढ़कर 150 के आस्पाथ पहुँच रही है ये भी डबल बीते नव वर्ष में देश में गरीबों के लिए जो चार करोड़ पक्के घर बनाए गए है उन्होंने भी रोजगार के अनेक नए अवसर बनाए है गाउं गाउं में खुले पांथ लाग कॉमन सर्विस सेंटर आज रोजगार का बड़ा माद्यम बने है युवाओं को विलेज लेवल एंट्रेपरणर्स बना रहे है गाउं में तीस हजार से जादा पंचाए धवन बने है या फिर नव करोड़ घरों को पानी के कनेक्शन से जोड़ना ये सभी अभ्यान बड़े पैमाने पर रोजगार पैदा कर रहे हैं देश में आ रहा विदेशी निवेश हो या फिर भारत से रिकॉर्ड एक्सपोर्ट ये देश के कोने कोने में रोजगार के आउसर बना रहा है साथियों बीते नव वर्षों में नेचर अब जॉब नेचर अब जॉब में भी बहुत तेजी से बढ़लावाया है बदलती हुई इन परिस्तितियों में युवाओं के लिए नए सेक्टर्स उभर कर आए हैं केंदर सरकार इन नए सेक्टर्स को भी निरंतर सपोर्ट कर रही है इन नव वर्षों में देश ने स्टार्ट अप कल्चर की नई क्रांती देखी है 2014 में देश में जहां कुछ सो स्टार्ट अप से वहीं इनकी संग्या आज एक लाख स्टार्ट अप तक पहुँच रही है और अनुमान यह है कि इन स्टार्ट अप में कम से कम दस लाख युवाओं को रोजगार दिया है साथियों इन नव वर्षों में देश ने कैप एग्रिगेटर्स यानि एप के जरिये टैक्सी को भारतिये शहरों की नई लाइप लाइन बनते दिखा है इन नव वर्षों में ओनलाइन डिलिवरी का एक ऐसा नया सिस्टिम तयार हुआ है जिसने लाखों युवाओं को रुजगार दिये हैं इन नव वर्षों में ड्रोन सेक्टर में नया उच्छाल आया है फर्ट्रिलाइजर के छिड़काओं से लेकर दवाईयों की सप्लाई तक में ड्रोन का इस्तेमाल बढ़ रहा है इन नव वर्षों में सीटी गैस डिस्टिबिशन सिस्टिम साथ सहरों से आगे बढ़कर छैसों से भी जादा सहरों में पहुँच गया है साथियों, बीते नव वर्षों में भारत सरकार ने मुद्रा योजना के तहट 23 लाग करोड रुपिये देश के युवाओं को दिये हैं इस राची से किसी ने अपना नया व्यापार कारोबार शुरू किया है किसी ने टेक्सी खरीदी हैं, किसी ने अपनी दुकान का विस्तार किया है और इनकी संख्या लाखों में नहीं मैं गर्व से कहता हूँ, ये संख्या आज करोडों में हैं करीब करीब आठ से नव करोड लोग ऐसे हैं जिनोंने मुद्रा योजना की मदद से पहली बार अपना स्वतंत्र काम शुरू किया है आज जो आत्मन निर्भर्द भारत अभ्यान चल रहा है उसका भी आधार देश में मैनिफेक्चरिंग के माध्यम से रोजगार काम निर्मान करना है PLI स्किम के तहट केंदर सरकार मैनिफेक्चरिंग के लिए करीब दो लाग करोड रुपे की मदद दे रही है ये राशी भारत को दुनिया का मैनिफेक्चरिंग हब बढ़ाने के साथ ही लाखों युवाओं को रोजगार में भी सहायता करेगी भारत के युवाओं के पास अलग-अलग सेक्टरस में काम करने की स्कील रहनी बहुत जरूरी है इसके लिए देश में उच्च सिक्षा संसानों कौशल विकास संसाना का भी युद्जस तरपन निर्मान हो रहा है साल 2014 से 2022 के बीच हर साल एक नया IIT और एक नया IIM तयार हुआ है पिछले नव वर्षों में आउसतन हर हफ्ते एक युनिवर्सिटी और हर दिन एब्री डे दो कॉलेज खोले गए है हमारी सरकार आने से पहले देश में 720 के आसपास युनिवर्सिटी थी अब इनकी संख्या बढ़कर ग्यारा सो से जादा हो गई है साथ दसकों में देश में सिरक साथ एम्स तयार किये गए थे पिछले नव वर्षों में हम पंदरा नए एम्स बनाने की तरफ बड़े हैं इन में से कई अस्पतालों ने अपनी सेवाए देनी भी शुरू कर दी हैं 2014 तक पूरे देश में 400 से भी कम मेडिकल कॉलेज थे आज इनकी संख्या लगबग 700 हो चुकी हैं कॉलेज बढ़े तो स्वाभाईक तोर पर सीटों की संख्या भी बढ़ी हैं युवाओं के लिए उच्च सिख्षा की पढ़ाई के अवसर बढ़े हैं साल 2014 से पहले हमारे देश में MBBS और MD की सीटे सिर्फ 80 हजार के आस्पास ही होती थी अब देश में MBBS और MD की सीटे बढ़कर एक लाग सत्तर हजार से भी ज़्यादा हो गई है साथियों किसी काम के लिए काउशल का विकास करने में हमारी ITIs ये भी महत्वपुण भूमी का निभा रही है बीते नव वर्षों में देश में लगवग हर रोज एवरी डे एक नई ITI का निर्माण किया गया है आज देश की करीब पंदरा हजार ITIs में देश की नई जरुरतों के मुताबिक नए कोर्से शुरू किये जा रहे हैं पी-म काउशल विकास योजना के तहत अब तक सवा करोड से जादा युवाओं को स्क्रील ट्रेनिंग भी दी गई है साथियों, सरकार के इन प्रयासों से कितने ही नए सेक्टर्स में रोजगार के नए आउसर बन रहे हैं मैं आपको सिर्फ एक उधारन देरा चाहता हूँ E.P.F. का अगर हम वर्थ 2018-19 के बाद के E.P.F. के नेट पेरोल के आंकड़ों को ही देखें तो साड़े चार करोड से जादा लोगों को फॉर्मल जॉप मिली है Employee Providence Fund Organization का जो पेरोल डेटा है उसे साथ पता चलता है कि भारत में फॉर्मल जॉप में निरंतर वृद्धी हो रही है फॉर्मल जॉप में इस वृद्धी के साथ ही देश में स्वरोजगार के मोके भी लगातार बढ़ रहे हैं साथियों बीटे कुछ सब्ता हमें जीच तरह की खबरे आई है वो भारत में इंडिस्ट्री और इन्वेस्टमेंट को लेकर अबुद्ध पुर्वफ पॉजिटिविटी को दिखाती है कुछ दिन पहले ही मेरी मुलाकात बॉल मार्ट के सीयो से हुई उन्होंने विस्वाद जताया कि उनकी कंपनी अगले तिन चार वरसों में ही भारत में 80,000 करोड रुपी के सामान का एक्सपोर्ट करने लगेगी हमारे जो युआ लॉजिस्टिक्स और सप्लाइचेंड सेक्टर में काम करना चाहते हैं यह इनके लिए बहुत बड़ी खबर है सिस्को के सीयो में ने भी अपनी भारत यात्रा के जैरान मुझे बताया कि वो भारत में बने आठ हजार करोड रुपिये के प्रोडस्क के एक्सपोर्ट का लक्स लेकर चल रहे हैं कुछ दिन पहले ही एपल के सीयो भी भारत आये थे भारत के उजवल भविश्य और खासकर मुबाइल मैनिफेक्टरिंग को लेकर वो भी बहुत विश्वां से भरे हुए थे दुनिया के मज़ूर सेमिकंड़क्टर कंपनी एन एक्सपी इसके टॉप एग्यूटिव भी हाली में मुझसे मिले हैं वो भारत के सेमिकंड़क्टर एको सिस्टिम के निर्माण और उसके सामर्थ को लेकर बहुत पॉजिटिव हैं फॉसकोन ने भी भारत में अनेक प्रोजेक्ट में हजारों करोड रूपिय का निवे शुरू कर दिया हैं अगले एक सब्ता में दुनिया की बड़ी कंपनियों के बहुत सारे CEO से फिर से एक बार मेरे मिलना होने वाला है वे सभी भारत में निवेश के लिए जोश से भरे हुए हैं ये सारी बाते ये सारे प्रयाद दरसाते हैं कि भारत में अलग अलग सेक्रस में कितनी तेजी से रोज़गार के नए अउसर बन रहे हैं साथियों देश में चल रहें विकास के इस महायग्य में इतने बड़े परिवर्तनों में अब आपकी सीधी भूमी का होगी अगले पचीस वर्सों में आपको अपने दाईत्वों को पूरा करने के साथ साथ विक्षीद भारत के संकल्पों को भी साकार कर रहा है मेरा आप सबसे आग रहें कि इस अवसर का भरपूर उपयोग करें आज से आपके जीवन में सीखने का भी एक नया दौर शुरू हो रहा है सरकार का बहुत जोर अपने कर्मचारियों के नए स्किल्ड डेवलप्मेंट पर भी है इसी को ध्यान में रखते हुए ओनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म आई गॉट कर्मयोगी शुरू किया गया है इस प्लेटफॉर्म पर कई तरह के कोर्सिस उपलब्द है आप उनका पूरा उप्योग करे आपकी क्षमता जीतनी भड़ेगी इतना अपने कारिय पर सकारात्पक प्रभाव पड़ेगा और क्षमतावान लोगों के कारण कारिय पर जो सकारात्पक प्रभाव होता है उसका प्रभाव देश की सभी गति विध्यों में सकारात्पक्ता को गति देता है। को भी आपके परिवार जनों को भी क्योंकि उन्होंने भी आपको बड़ी आशा अपेशा और उमंग के साथ जीवन में आगे बढ़ने के लिए बहुत कुछ दिया है। आज उनको भी मैं अनेक अनेक शुबकामनाई देता हूँ। आपके उजबल भविश के लिए प्रार्थना करते हुए फिर एक बार बहुत बहुत धन्यवाद। झालो